कैसे सब लोग तो आज हम जानने वाले हैं कि what is the correct sequence of class 12 chemistry topics जो बच्चे जई और नीट की तयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत काम का topic है बहुत काम का lecture होने वाला है और ये जो sequence में बता रहा हूं ये quota coaching में follow किया जाता है तो अगर आप ये जान लेते हैं कि class 12 topics का correct sequence किया है और हर topic के लिए 11 की basic knowledge होना अवश्यक है तो आपके लिए easy हो जाएगा तो आप यहां से देख सकते हैं कि मैं correct sequence कौन सा follow करूं और मुझे उस particular topic के लिए कौन से class 11 के topic होना उसकी basic knowledge होना अनिवार रहे है तो आगे बढ़ते हम तो सबसे पहले जो मैं class 11 के sequence में बता रहा हूं इसमें हम लेते हैं actually physical chemistry के topics तो सबसे पहले जो topic हम कर सकते हैं वह है solid state physical chemistry की बात कर रहा हूं मैं इसके लिए कोई requisite topic है नहीं है यानि कि अगर आपको basic knowledge नहीं है class 11 के topics की तो भी आप इस topic को आराम से समझ सकते हैं एक छोटी मोटी mole concept की knowledge हो तो वह question करने में आपको मदद करेगी बाकि और किसी topic की यहां पर आपको आवशेक्ता नहीं है दूसरे topic हम आगे बढ़ते हैं solution and qualitative property इस topic को अच्छा करने के लिए class 11 का topic हमें चाहिए हुआ है mole concept और mole concept में कौन सा portion हमारा अच्छा होना चाहिए concentration terms and interconversion क्योंकि solution and qualitative का important part है concentration terms तो आप जो दूसरे number का topic हमारा solution and qualitative property उसके लिए आप उसे पढ़ने से पहले mole concept जो है वो पढ़कर ही इस topic को करेंगे तीसा topic है हमारा surface chemistry जिसके लिए कोई basic knowledge आपको चाहिए नहीं class 11 के किसी topic की knowledge आपको चाहिए नहीं इसके बाद हम आते हैं चौते number के topic पे वह है chemical kinetics कुछ भूगा नहीं यहां पर बाकि एक mathematics का portion है integration तो integration की basic knowledge आपको होना आवशा के क्योंकि इसमें chemical kinetics chapter में integration बहुत detail तक होता है तो यह अगर आपका integration सही part है सही अगर आपको command है तो chemical kinetics पे आपकार डाले ठीक है इसके बाद अगला chapter जो है हमारा electrochemistry electrochemistry में हमें ionic equilibrium और thermodynamics chapter की knowledge होना आवशा के जो कि class 11 के topic है तो यहां पर इस पहले column में topic का नाम लिख रहा हूं दूसरे column में section और तीसे column में मैं यहां लिख रहा हूं requisite topics कौन कौन से हैं जो कि class 11 के आपके अच्छे होने चाहिए अब हम आ जाते हैं physical chemistry के बाद तो आपको यह जान चुके हैं कि last topic हमारा physical chemistry का electrochemistry है तो coordination compound में क्या सकता हूं कि class 12th inorganic का सबसे important chapter है जैसे अगर मैं उपर जाओ इधर तो physical chemistry में सबसे important chapter आपका यहां पर आप chemical kinetics पो भी बोल सकते हैं या electrochemistry भी बोल सकते हैं physical chemistry की बात कराऊं inorganic chemistry में सबसे important chapter आपका coordination compound है इसे करने से पहले आपको basic knowledge एक तो chemical bonding की होनी चाहिए और एक isomerism की knowledge होनी चाहिए chemical bonding जो है उसका वो portion जिसमें आपको hybridization और structure shape के बारे में बता जाता है वो चीज आपको coordination compound में use होने वाली है उसके अलावा आपको organic में isomerism detail में पढ़ाया जाता है structure or stereo उसका use यहाँ पर coordination compound में थोड़ा बहुत होगा बहुत जादा use नहीं होगा थोड़ा बहुत knowledge आपको होना आवशक है पर ज्यादा knowledge आप chemical bonding की रखेंगे तो आपको coordination compound में help हो जाए दूसा chapter है हमारा metallurgy metallurgy जो है इसमें आपको थोड़ा बहुत portion इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का क्योंकि इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में जब आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको जो है electrolysis और electrolytic cell के बारे बता जाएगा वह चीछ जो है metallurgy का एक part purification का तो आप ऐसा भी कह सकते हैं कि metallurgy में जो है metallurgy जो है पढ़के आप इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री पढ़ सकते हैं लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कि इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का वह आला part electrolysis और इलेक्ट्रोकेमिकल से पढ़ने के बाद आप metallurgy को पढ़े तो आपको अच्छा समझ में आएगा कोडिनेशन कंपाउंड, metallurgy और इसके बाद हम आते हैं nitrogen and oxygen family के लिए आपको जितने भी जो blocks आते हैं इनमें दो टॉपिक आपके मस्ट है इलेउंद क्लास के periodic table और chemical bonding तो nitrogen oxygen family अच्छा करने के लिए दो टॉपिक इलेउंद के चाहिए periodic table chemical bonding उसके बाद आप आएंगे halogen and noble gas family में उसमें भी basic requisite periodic table chemical bonding उसके बाद हम आ जाते हैं D block पे D block जो है इसमें भी basic knowledge periodic table और bonding की must है और यह सब चेप्टर पढ़ने के बाद हम आते हैं qualitative analysis qualitative analysis में आपको mainly reactions आएगी और reaction आपको काफे साथ reaction तो redox दिखेगी जो रटने वाली होगी तो qualitative analysis में तीन चेप्टर की basic knowledge होना आवश्यक है unique equilibrium पहला 11th class का chapter unique equilibrium से आपको पता चलेगा कि precipitation होता कैस है वो basic concept क्या इसका इसके अलाबावा D block और P block D block में आप K2, CR27, Kmenophor पढ़ते हैं वो जानने जरूरी है क्योंकि यहीं पर ज़्यादा का reaction उनकी आती है इसके अलाबा P block में जहां जहां redox reaction है उनमें से ज़्यादा कर आपके qualitative analysis में यूज होती है तो मैं उम्मीद करता हूँ आप इस sequence को follow करेंगे पढ़ते समय अच्छा आप intermixing भी कर सकते हैं जैसे आप एक physical का पढ़ने के बाद एक inorganic topic उठा ले तो महां कोई दिक्कत आपको आई की नहीं के बाद आप start करें ठीक है चलिए थैंक यू फॉर लिस्निंग